आज हम आपको बताने जा रही हैं कि आप कील का इस्तमाल करते हुए किसी भी विक्ति को अपने वश में कैसे कर सकते हैं इसके लिए आपको दो लोही की कीलो की आऊ सकता होगी आप इन दोनों लोही की कीलो को एक गिलास पानी ले ले लीजिए उसके अंदर निम्बू निचोड़ लीजिए आप उस एक गिलास पानी में जिसमें आपने निम्बू निचोड़ा है उसके अंदर इन दोनों कीलो को जब आप इस मंत्र का उचारन कर लें तो उस एक गिलास पानी में फूक मारा है उसके बाद आपको करना यह है कि उन दोनों कीलों को उसके अंदर से पानी में से निकाल लेना है और वह पानी पैक देना है अब उन में से एक कील को आपको पीपल के पेड़ में जाकर के ठोक देना है और जो दूसरी कील होगी आपको वही उस पीपल की पेड़ की जड़ के पास एक दिया रखना है और दिये को जला लेना और उस दिये में दूसरी वाली कील को डाल देना है बस आपको इतना सा करना है और वह वैक्ति आपके वश में होगा जिस भी वैक्ति का नाम आपने उस मंत्र को बोलते वक्त उस मंत्र के बीच में लिया होगा सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को धन्यवाद